Good morning everyone, welcome back to our channel and hope you all are doing well. हम लोग भी ठीक ठाक ही है। आज सैटरडे है, सैटरडे मॉर्निंग जस्ट अभी अभी हम लोग उठे हैं। मैं टाइम दिखा रही हूँ, बहुत जल्दी नहीं उठ गए, पौने नौ बज गया आज। मतलब एवरी डे सुबह में उठो, एवरी डे पाँच सवा पाँच बजे। आज तो एकदम रेस्ट हो गया जी। मैं मयंक से भी मिला देती हूँ, वो भी अभी अभी उठा है। ये रहा मयंक, से hello at least.
Hello.
Good morning.
Good morning.
Mayank कर रहा खेल रहा है गेम। सुबह सुबह उठ के इसका स्टार्ट हो गया है। सुबह सुबह उठ के मयंक का स्टार्ट हो गया। शेखर जी भी आसपास में ही है, मैं मिला देती हूँ थोड़ा देरी में। प्लीज़ अवॉइड करो, हाँ फैन चल रहा है, इग्नोर करो साउंड को। तो चलिए मैं किचन की तरफ चलती हूँ क्योंकि चाय वाय बनाऊँ और मेरा morningroutine स्टार्ट करूँ। आज तो मतलब पूरी नींद हो गई मेरी, पाँच बजे मैं उठी नहीं, अभी अभी उठी हूँ। बहुत अच्छा लग रहा है पता है, लेट से उठ के। चलिए अभी मैं किचन की तरफ आऊँ, चाय वगैरह बनाऊँ और उसके बाद बाकी का काम भी स्टार्ट करूँ, morningroutine स्टार्ट करूँ। आज सुबह से मैं क्या क्या कर रही हूँ पूरा ब्लॉग मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, तो स्टे ट्यून।
और आज सारा काम एकदम रिलैक्स में आहिस्ता आहिस्ता हो रहा है क्योंकि सैटरडे है। फ्राइडे नाइट को मतलब आ, लगता है ना फ्राइडे का दिन मुझे बड़ा अच्छा लगता है क्योंकि सैटरडे ही एक दिन है जो मैं थोड़ा सा लेट से उठती हूँ। संडे फिर होता नहीं है, संडे भी हज़ारों काम रहते हैं तो जल्दी उठने का कोशिश करती हूँ। और सैटरडे जो है वो बहुत रिलैक्सेशन डे रहता है मेरे लिए एटलीस्ट। ज़्यादा कुछ ताम झाम नहीं करती हूँ। चलिए मेरा चाय बन गया, चाय पी के आती हूँ। और चाय पीने के बाद यहाँ पे मैंने डिश वॉशर अनलोड कर रही हूँ। कल दोपहर का, ये पता है कल दोपहर का बर्तन है, मतलब रात को अनलोड भी मैंने नहीं किया था, तो वही सारे बर्तन अनलोड कर दूँगी। और कल रात का जितना बर्तन है वही सारा बर्तन फिर लोड करके डिश वॉशर ऑन कर दूँगी। ये ना डिश वॉशर बहुत कन्वीनियंट ऑप्शन है। पता है जब से मैंने डिश वॉशर लिया है ना तब से ये जो बर्तन धोने का झंझट है ना वो एकदम सही हो गया है। मतलब मेरे पास मैं मतलब हेल्पर थी, मतलब जो हाउस हेल्प होता है, तो वो मेरे पास आती थी, मतलब सिर्फ बर्तन धो के जाती थी, झाड़ू पोछा बर्तन करके जाती थी, वो भी आधा दिन नहीं आती थी। तो इतना सारा बर्तन मुझे हाथ से धोना पड़ता था, तो बहुत टाइम वेस्ट भी होता था। खुद का काम भी है, घर परिवार का भी काम देखना पड़ता है ना मुझे, तो सारा काम अकेले हाथ में संभलता नहीं था। तो मैं कोई सुपर वुमेन तो हूँ नहीं जो सारे काम अकेले हाथ से संभाल लूँ। तो ये डिश वॉशर मैंने लॉकडाउन के पहले ली थी, तो ये बहुत ही कन्वीनियंट है। तब से मतलब इतना अच्छा सर्विस है इसका, बर्तन धोने का झंझट ही जैसे ख़त्म हो गया। जो हाउस हेल्प नहीं आ रहा है, क्या हो रहा है, सिर्फ सोप आ जाए, टाइमली डिलीवर हो जाए, that's it, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं चाहिए। मतलब ये बहुत ही कन्वीनियंट ऑप्शन है एक्चुअली मेरे लिए, बहुत ही हेल्पफुल।
हे गाइस, सुबह का सारा काम मतलब हुआ नहीं है, हम लोगों का चाय वाय हो गया, मैंने डिश वॉशर में बर्तन लोड कर दिए। और ये जो बर्तन है ना, कल रात को मैं धो के रख दी थी, क्यों छोड़ दी थी धो के ना, कल फ्राइडे नाइट था और भूल भुलैया टू देख रहे थे हम लोग, तो मैं नाम नहीं <laughs> लेना चाहती हूँ बार बार। तो वो जो पिक्चर है ना, मेरा देखा हुआ नहीं था, शेखर जी का भी नहीं था, तो हम लोग सोचे कल फ्राइडे नाइट है तो कल हम लोग थोड़ा सा पिक्चर देख ले, तो इसलिए कल हम लोग पिक्चर देखने में लग गए। आ, मतलब खाना वाना खाने के बाद, डिनर विनर लेने के बाद, उसके बाद मैं और शूट नहीं कर पाई और मैं बर्तन भी नहीं लगाई। जस्ट यहाँ पे जो झूठा बर्तन था वो झूठा नहीं रखती हूँ मैं बोल के, वो धो के मैं सेटल डाउन कर दिया था और किचन क्लीन कर ली थी। डिश वॉशर में मैं बर्तन लोड नहीं की थी, तो मैं वही काम की हूँ अभी। और अभी मैं ब्रेकफास्ट बनाऊंगी। ब्रेकफास्ट में नॉर्मल सा फ्रेंच टोस्ट बनाने वाली हूँ। रेसिपी तो आप लोगों को पता ही है, इसलिए रेसिपी मैं शेयर नहीं कर रही हूँ। आज फुल डे एक्चुअली मैं क्या क्या करने वाली हूँ लंच तक, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और मेरा कोशिश रहेगा कि आज सुबह से शाम तक मैं क्या कर रही हूँ वो शेयर करने का, लेकिन ब्लॉग अगर ज्यादा लंबा हो गया तो उसको मुझे कट करना पड़ेगा फिर से। एक्चुअली मेरे साथ क्या होता है ना, मैं बैक टू बैक क्या करते रहती हूँ मैं वो आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ, क्योंकि आप लोग पसंद करते हो कि मैं सारा दिन क्या करती हूँ वो शेयर करूँ। ये करते करते मेरा ब्लॉग इतना ज्यादा लंबा हो जाता है कि मुझे फिर से कट करना पड़ा। लास्ट जो मैं ये वाला ब्लॉग नहीं बनाई थी, जो ब्रेड पकोड़ा बनाई थी चाउमीन डाल के, मतलब मैगी डाल के ब्रेड पकोड़ा बनाई थी, वो वाला ब्रेड पकोड़ा भी मैंने शूट किया था, मैं बाद में डालना पड़ा उसको क्योंकि ब्लॉग बहुत लंबा हो जा रहा था। तो एनीवेज चलो अभी मैं ब्रेकफास्ट बनाऊं, बहुत लेट हो रहा है, ऑलरेडी नाइन थर्टी हो गया है। मैं इतना देरी आज नींद से उठी, लेकिन भाई मजा आ गया मुझे। चलो मैं ब्रेकफास्ट बनाती हूँ और शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ।
तो मैं यहाँ पे ब्रेकफास्ट बनाने का तैयारी कर रही हूँ। सबका फेवरेट आज बन रहा है फ्रेंच टोस्ट। ये ना बहुत आसान सी रेसिपी है, झटपट बन जाती है। सिर्फ ऑनियन को इस तरह से जूलियंस में काट लीजिए या छोटा छोटा काट लीजिए, जैसे आपकी मर्ज़ी वैसे कट कर लीजिए। और मैं ना थोड़ा सा लेज़ी फील कर रही थी बोल के इस तरह से रफली मैं चॉप कर रही हूँ। कोई मतलब फ़ाइन चॉप या कुछ कुछ भी मैं नहीं कर रही हूँ। इस तरह से देखिए रफली मैं चॉप कर ले रही हूँ ऑनियन को, that's it, कुछ नहीं करूँगी। और मतलब होता है ना एक एक दिन फीलिंग आता है कि आज पूरा लेज़ी डे है, आज रिलैक्स करेंगे जी। तो आज तो वही चीज़ हो रहा है मेरे साथ सुबह से। तो सबका फेवरेट ही लेकिन ब्रेकफास्ट बन रहा है मेरे पास। सबका कहने का मतलब था कि फ्रेंच टोस्ट बना दो, बहुत दिन से फ्रेंच टोस्ट घर में बना नहीं था। आगे क्या होता है ना एक्चुअली, आगे जब मैं यूट्यूब नहीं करती थी तो यूट्यूब में वीडियो नहीं डालती थी, तब ना मैं हर दिन मतलब कुछ ना कुछ नया बनाते रहती थी। जैसे फ्रेंच टोस्ट बना लिया, फ्रेंच टोस्ट तो ऑलमोस्ट मेरे घर में बनता ही था, तो आए दिन बनते रहता था। तो अभी क्या हुआ, नए नए रेसिपी देने का चक्कर में ये सब पीछे रह गया। तो आज कोई रेसिपी देना नहीं था, तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो ये वाला टोस्ट ही बना लेती हूँ। एक्चुअली ये अंडा ब्रेड है, इसमें ऑनियन, हरी मिर्च और थोड़ी सी लाल मिर्च मैंने डाला और नमक डाला, काला नमक, और इसको ना अच्छे से फेंट लेना है। तो मैं जो बोल रही थी ये बहुत ही आसान सा रेसिपी है, झटपट बन भी जाती है। तो चलो मैंने सोचा आज यही बना देती हूँ। आज मैं रेसिपी भी आप लोगों के साथ दोपहर को ही शेयर करने वाली हूँ, तो अभी सुबह में मॉर्निंग में मैं यही वाला बना दूँ। सबका फेवरेट भी है, सब बहुत खुश हो गया सुन के, स्पेशली मयंक कि मम्मी फ्रेंच टोस्ट बनेगा। <laughs> ये अंडा ब्रेड सबको बहुत पसंद है घर में। आप चाहे तो स्पून की मदद से ये काम कर सकते हैं, मैं हाथों से ही कर दे रही हूँ तो झटपट हो जाता है एक्चुअली। तो चलिए एक साइड से आप इसको अच्छे से फ्राई कर लीजिए, फिर दूसरा साइड पलट के फ्राई कर लीजिए। तो अलट पलट के दोनों साइड से बहुत ही अच्छे से इसको फ्राई कर लीजिएगा, ताकि अंदर में ना ब्रेड जो है, अंडा जो है वो कच्चा ना रहे। और मीडियम टू लो फ्लेम में कीजिएगा, हाई फ्लेम में ये जलने का चांसेस रहता है। तो चलिए मेरा तो ये बन गया है गर्मा गर्म नाश्ता। आप लोग भी आइए ब्रेकफास्ट कीजिए। और ब्रेकफास्ट करने के बाद ये हाल है मेरा किचन का, मैं आपको दिखा दूँ। तो चलिए पहले किचन को समेट लेती हूँ और उसके बाद मैं लंच का तैयारी करती हूँ, क्योंकि किचन समेटना बहुत ज़रूरी हो जाता है। मेरा ऊपर वाला ये जो किचन है ना बहुत छोटा सा है। नीचे में किचन में क्या था कि आप जितना भी फैला लो कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी कि एक साइड करके फिर खाना बना लो, फिर बाद में समेटेंगे देखा जाएगा। मेरा तो यही होते रहता था। लेकिन यहाँ पे क्या होता है ना कि हर बर्तन हर चीज़, मतलब सिंक छोटा है, प्लेटफॉर्म छोटा है, एकदम ही छोटा है, तो इसलिए ना हमेशा जो बर्तन गिरते हैं मैं ना समेट लेती हूँ और किचन को थोड़ा सा क्लीन कर लेती हूँ, नीट एंड क्लीन। उसके बाद ही मैं खाना बनाना स्टार्ट करती हूँ। आप देख ही सकते हैं कि जिस प्लेटफॉर्म में गैस स्टोव रखा हुआ है उसी का ही बगल में सिंक है, जस्ट एक छोटा सा स्लैब दिया हुआ है, that's it, और कुछ नहीं है। तो बस ये भी पूरा फैल गया था, गैस स्टोव भी पूरा फैल गया था मेरा। तो मैं वो सारे साफ़ करने के बाद ना सुबह में ग्रॉसरीज़ आए थे, तो वो ग्रॉसरी को नीचे ही रखा हुआ था वैसे ही, उसको मैं ना सेट कर दूंगी। आलू भी आ गया था उसके साथ, तो उसको भी मैंने जगह पे रख दिया। और सारे ग्रॉसरीज़ को अभी तो मैं अलग अलग से नहीं भरी हूँ डब्बे में, ये सारे एक साथ ही मैं रख दूंगी क्योंकि, और ये है ना एक फूड सप्लीमेंट का डब्बा जो शेखर जी लाए थे, मतलब उनका डब्बा खाली हो गया तो वो मुझे दे दिए, तो मैं उसी में ही सारा सामान अंदर रख रही हूँ। और ये वाला ऑयल लाए हैं बेस्ट चॉइस का, तो इस बार मैं यही वाला मस्टर्ड ऑयल यूज़ करने वाली हूँ। आप लोग बोलते हैं ना कौन सा यूज़ करते हैं दी मस्टर्ड ऑयल, तो ये वाला लाए हैं शेखर जी, तो यही वाला मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ अभी फ़िलहाल जितना खाना बनेगा तो वन टू वीक्स इसी से ही चले जाएगा, यही मस्टर्ड ऑयल से। और ये वाला जो ऑयल का कंटेनर है ना मेरा, ये कंटेनर थोड़ा सा ऑयली हो गया था, इसको एक्चुअली मैं साफ़ तो करती हूँ रेगुलर बेसिस में, फिर भी ना ये थोड़ा सा गंदा हो ही जाता है। तो तो इसमें ऑयल फिलअप कर दिया मैंने और ये सारे काम समेट लूँ, फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ। ये सारा काम एक बार हो जाए तो बस चलो छुट्टी, दोबारा फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ ये काम करने के कंप्लीट करने के बाद।
हे गाइस, सुबह का मेरा सारा काम लिपट गया है, मतलब morningroutine जो होता है, ब्रेकफास्ट बना दिया सब कुछ, सेकेंड राउंड चाय पिला दी, जितना सारा ग्रोसरीज आया था घर में वो सारी ग्रोसरीज मैंने सेटल डाउन कर दिया। और किचन भी मेरा एकदम neat and clean and tip top हो गया है। अभी मैं फिलहाल जाऊंगी, थोड़ा सा रेस्ट करूंगी, फिर आऊंगी किचन में लंच बनाने के लिए। और लंच में बहुत आसान सा एक रेसिपी मैं बनाने वाली हूँ, लेकिन वो आज इस ब्लॉग में मैं शेयर नहीं करने वाली हूँ क्योंकि ये ब्लॉग बहुत लंबा हो जाएगा। रेसिपी मैं शेयर करने जाऊंगी तो मेरा तो प्लान था कि मैं फुल रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँ एक्चुअली, तो लेकिन वो तो होगा नहीं क्योंकि अभी मेरा बहुत जो एक्स्ट्रा काम है वो भी करने वाली हूँ, वो भी मैं शूट करूंगी, तो मैं दिखा नहीं पाऊंगी। नेक्स्ट ब्लॉग में, मतलब कल का ब्लॉग में ये आ जाएगा कि इसके बाद से जो काम है वो सारे आ जाएंगे। फिलहाल मैं जाऊंगी, शावर लूंगी, पूजा करूंगी, क्योंकि दस बजे के बाद फिर पूजा करना ठीक बात नहीं होता है, मैं नहीं करती हूँ। अभी नाइन थर्टी हो रहा है, नाइन थर्टी नहीं मतलब पौने दस के करीब हो रहा है, सारे काम मेरा लिपट चुका है। तो एक्चुअली दस बजे के बाद नहीं, सॉरी मैं ही गलत थी। आ, सब कोई बोलता है कि बारह बजे के बाद पूजा नहीं करना चाहिए, बारह बजे तक ही टाइम होता है। और अभी फिलहाल कितना बज रहा है, नाइन थर्टी तो नहीं, ओ सॉरी सॉरी दस पंद्रह हो रहा है, आ, मतलब टेन फिफ्टीन हो रहा है। मेरा सुबह का सारा काम लिपट चुका है, ब्रेकफास्ट वगैरह हो चुका है। तो अभी मैं शावर लेके पूजा कर लूँ, पहले घर साफ कर लूँ, पूजा कर लूं और उसके बाद मैं आऊंगी किचन में लंच का प्रिपरेशन करने। और ये वाला जो प्रिपरेशन है जो लंच में बनाने वाली हूँ, आप लोग देखे हो ना ग्रॉसरी में आज मूंग का दाल आया है, इसी का कुछ रेसिपी मैं बनाने वाली हूँ, वो मैं शेयर करूंगी कल का ब्लॉग में, वो आ जाएगा। फिलहाल यहाँ पे ये ब्लॉग मैं एंड कर रही हूँ। किसी भी पॉइंट पे अगर मेरा ब्लॉग पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड और फैमिली के साथ। और अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो please do subscribe my vlog. Anyways चलो अब मैं यहाँ पे ब्लॉग को एंड करती हूँ, मुझे दीजिए इजाजत। Till then do like, share, comment and subscribe which is tips on your Indian mom with Paroma. तब तक के लिए bye bye, take care and thank you for watching guys. कल मिलते हैं एक फ्रेश ब्लॉग में एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.